सभी मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम एवं हनुमान जी की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। अतुलित बलधामं हेम शैलाभ देहम धनुजबन किसानुं ज्ञानी नाम अग्रगण्यम सकल गुण निधानम बानरानाम धीशम रघुपति प्रिय भक्तम बात जातंग नमामि। सतयुग में हनुमान जी के जन्म के पीछे का अद्भुत रहस्य। श्री व्यास जी ने राजा परीक्षित से कहा कि परीक्षित, होनी को कोई नहीं टाल सकता। जो होनी होगा वो होके ही रहेगा, इसे कोई बदल नहीं सकता। आज मैं तुम्हें उस रहस्य को बताता हूं जो दुर्लभ है। एक समय सृष्टि से जल जल तत्व अदृश्य हो गया। सारे सृष्टि में त्राहिमाम मच गई और जीवन का अंत होने लगा। तब ब्रह्मा ब्रह्मा जी, विष्णु जी और ऋषिगण सभी देवता मिलकर भगवान भोलेनाथ के शरण में गए और शिव जी से प्रार्थना की और बो, बोले, नाथों के नाथ, आदिनाथ, अब इस समस्या से आप ही निपटे। सृष्टि में पुनः जल तत्व कैसे आएगा? देवों की विनती सुनकर भगवान भोलेनाथ ने ग्यारहों रुद्रों को बुलाकर पूछा, आप में से कोई ऐसा है जो सृष्टि को पुनः जल तत्व प्रदान कर सके? दस रुद्रों ने इनकार कर दिया। ग्यारहवा रुद्र, जिसका नाम हर था, उसने कहा कि मेरे करतल में जल तत्व का पूर्ण निवास है। मैं सृष्टि को पुनः जल तत्व प्रदान करूँगा, लेकिन इसके लिए मुझे अपना शरीर गलाना पड़ेगा और शरीर गलने के बाद इस सृष्टि से मेरा नामो निशान मिट जाएगा। तब भगवान शिव ने हर रूपी रुद्र को वरदान दिया और कहा कि इस रुद्र रूपी शरीर के गलने के बाद तुम्हें नया शरीर और नया नाम प्राप्त होगा और मैं संपूर्ण रूप से तुम्हारे उस नए तन में निवास करूँगा जो सृष्टि के कल्याण हेतु होगा। हर नामक रुद्र ने अपने शरीर को गलाकर सृष्टि को जल तत्व प्रदान किया और उसी जल से एक महाबली बानर की उत्पत्ति हुई, जिसे हम हनुमान जी के नाम से जानते हैं। यह घटना सतयुग के चौथे चरण में घटी। शिव जी ने हनुमान जी को राम नाम का रसायन प्रदान किया। हनुमान जी ने राम नाम का जप प्रारंभ किया और त्रेता युग में अंजना और केसरी के यहाँ श्री हनुमान जी पुत्र रूप में अवतरित हुए। तो बोलिए जय जय सिया राम, जय जय हनुमान।